तो यार मैं आ गया एक नई वीडियो के साथ। तो आज यार मैं तुम्हें बताने वाला हूँ Minecraft 1.17 के बारे में। तो यार Minecraft अपडेट हो गई है और बहुत सारी चीज़ें ना न्यू आई हैं और नए नए Secrets आए हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना यार तुम लोगों से शेयर किए जाएं। तो आज का वीडियो है ना उसके बारे में है। तो यार अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दो यार, क्योंकि मुझे यार वीडियो स्टार्ट करनी है, तो जल्दी सब्सक्राइब करो। तो चलो यारों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो न्यू अपडेट में ना काफ़ी ज़्यादा न्यू चीज़ें आई हैं। जो सबसे ज़्यादा दिखता है ना वो है कॉपर ओरे। इसको लेने के लिए हमें आयरन की पिकेक्स चाहिए या फिर कोई बड़ी पिकेक्स चाहिए, तो उससे हम इसको ले सकते हैं। इसको लेने के बाद ना इससे बहुत सी चीज़ें न्यू बना सकते हैं, बहुत से आइटम्स बन सकते हैं। मैं तुम्हें वो आगे बताने वाला हूँ कि क्या कुछ बन सकता है इससे। तो ये कुछ इस तरह से दिखता है। इसको लेने के बाद ना रॉ कॉपर में ये कन्वर्ट हो जाता है, लेकिन अब भी इसको कॉपर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। सिंपल यार कॉपर इनगोट में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना होता है, फर्नास में इसको डालना होता है और हमें कोल चाहिए होता है। तो ये चीज़ें बन जाएंगी जब हम इसको फर्नास में डाल देंगे तो हमें मिल जाएगा मिल जाएगा मिल जाएगा मिल जाएगा मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा कॉपर इनगोट मिल जाएगा। ठीक है, इस तरह से हम काफ़ी ज़्यादा कॉपर इनगोट ले सकते हैं। जब इसको फर्नास में डालेंगे तो ये अपने आप हमें मिलते जाएंगे। तो सारे हमारे बन गए हैं और मैं तुम्हें दिखाता हूँ ये कैसे दिखते हैं। ये कुछ इस तरह से दिखते हैं। ये कोई ईंट वींट लग रहा है मुझे, लेकिन ये कॉपर इनगोट हैं, तो इनको यूज़ करना पड़ेगा आगे चल के। मैं तुम्हें यूज़ करके भी दिखाऊंगा। तो क्वेश्चन ये है कि आखिर ये हमें मिलेंगे कहाँ। देखो ये बाहर भी मिल जाते हैं और ज़्यादातर मिलते हैं केव के अंदर। तो एक तो ये मुझे मिला था, लेकिन केव के अंदर बहुत सारे मिलते हैं। मैं तुम्हें दिखाता जाता हूँ कहाँ कहाँ पे हैं। ये देखो यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी नहीं, और भी बहुत सी जगह पे मिलेगा। केव के अंदर घूमते रहो या तुम्हें कुछ ना कुछ मिल ही जाएगा। तो देखो यहाँ पे भी है। तो अगर तुम्हें ढूंढना है तो बेहतर ये है कि केव के अंदर जाओ, वरना तुम्हें बाहर भी मिल जाएंगे, लेकिन बाहर से ज़्यादा ईजिली तुम्हें केव के अंदर मिलेंगे। तो न्यू अपडेट में ना एक न्यू स्ट्रक्चर आया जिसको कहते हैं एमेथिस्ट जियोडस। ये स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा मज़े का है और बहुत यूजफुल है। वो इसलिए क्योंकि यार जब तुम यहाँ पे जाते हो ये कुछ इस तरह से दिखता है, ठीक है। और कमाल की बात है जब इसके ऊपर से तुम चलते हो ना, एक ट्यून प्ले होता है, एक म्यूजिक प्ले होता है, जो कि बहुत ही अमेजिंग है यार। अब सुनना <laughs> है ना मजे की चीज। ना सिर्फ ये तुम ट्यून प्ले कर सकते हो, अगर ये तुम्हें ब्लॉक्स मिल जाते हैं ना तो इनसे बहुत से आइटम्स भी बन सकते हैं और इनको तोड़ने से भी एक ट्यून पैदा होता है। दिखाऊं, ये देखो, वाओ। <laughs> वाओ वाओ, <laughs> आवाज़ आ रही है ना यार, मज़े का एक ट्यून होता है इसमें, मज़े का म्यूज़िक बजा सकते हो तुम। और दूसरी ये बात है, तुम्हें ये जो नज़र आ रहे हैं इनको कहते हैं एमेथिस्ट क्लस्टर, इनका ही हमें यूज़ करना है, इनको ही हमें लेना पड़ेगा। जिसके लिए हमें क्या चाहिए यार, आयरन की पिकेक्स चाहिए। और ये जो लार्ज साइज वाले ना इनसे हमें मिलते हैं एमेथिस्ट शार्ड मिलते हैं, शार्ड बोलते हैं क्या बोलते हैं, हाँ यही चीज़ मिलती है हमें, ठीक है। ये 4 मिलते हैं, लेकिन जो छोटे साइज हैं उनसे नहीं मिलता हमें कुछ भी, ये बड़े साइज हैं उनसे ही मिलता है। और इनको भी तोड़ने से एक आवाज़ होती है, एक ट्यून पैदा होता है जो कि बहुत ही ज़्यादा मज़े का होता है। एमेथिस्ट शार्ड होते हैं ना वो 4 टाइप के होते हैं, स्मॉल, मीडियम और होता है लार्ज। और जो सुपर लार्ज होता है ना वो ही हम यूज़ कर सकते हैं, जिसको कहते हैं एमेथिस्ट क्लस्टर बोलते हैं, इसको हम यूज़ करेंगे, ठीक है। बाकी डिज़ाइन के लिए होते हैं, तो तुम्हें अगर ढूंढना है तो बड़े साइज वाला ढूंढो। तो एक न्यू ऑब्जेक्ट है ना वो ऐड हो चुका है जिसको कहते हैं स्पाई ग्लास। और ये फीचर है ये सबसे ज़्यादा मुझे कूल लगता है, वो इसलिए क्योंकि इसको हम दूरबीन कहते हैं, यानी कि हम दूर की चीज़ें ना करीब देख सकते हैं, हम स्पाई कर सकते हैं, हम जासूसी कर सकते हैं। तो इसको बनाने का क्या तरीका है, तो देखो यार हमें पहले वाले फीचर्स हमें मिले थे जिसमें हमें मिला था एमेथिस्ट शार्ड मिला था और हमें मिला था कॉपर इनगोट मिला था। तो इन दोनों से बनता है स्पाई ग्लास। तो ये मुझे स्पाई ग्लास बन गया। अब मैं तुम्हें बताता हूँ इसका यूज़ कैसे करना है। देखो यार यहाँ पे ऊंची जगह पे मैं आया हुआ हूँ ताकि मुझे दूर नजर आ सके, और मेरे पास दूरबीन भी है। तो वहाँ पे दूर मुझे ना एक विलेज नजर आ रहा है, और अगर तुम यहाँ से देखो तो उस विलेज में हमें ना विलेज नजर आ रहा है ना कोई और भी नजर आ रहा है। तो हम एक और काम कर सकते हैं, वो है दूरबीन का यूज़ कर सकते हैं। तो दूरबीन से हमें पता चल जाएगा कि विलेज में विलेजर हैं कि नहीं है, या फिर चुड़ैल हैं या फिर कौन है। वो देखो गोलेम नजर आया मुझे, यहाँ पे विलेज में गोलेम घूम रहा है। तो दूर से ये हमें नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन अभी पास से हमने सब कुछ नज़र आ रहा है। तो इससे हम पता कर सकते हैं कि विलेज में क्या है और क्या चल रहा है। और यही नहीं, तुम बाकी चीज़ें भी फाइंड कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे घोड़े हैं और मैं अपने चीकू को फाइंड कर सकता हूँ, लेकिन यहाँ पे चीकू नहीं है। तो इसी तरह अगर तुम्हारा घर कहीं दूर है और तुम्हें पता करना है कि वो घर हमारा ही है या नहीं, उससे भी तुम जैसे फाइंड कर सकते हो, उससे भी तुम फाइंड कर सकते हो। तो इससे तुम बहुत सी चीज़ें कर सकते हो यार, इसलिए ये मुझे सबसे ज़्यादा कूल लगा। नेक्स्ट जो ऑब्जेक्ट है हमारे पास वो है टिंटेड ग्लास। तो इसका बहुत ज़्यादा यूज़ है, वो इसलिए क्योंकि यार ये नॉर्मल ग्लास की तरह दिखते हैं, लेकिन ये नॉर्मल ग्लास नहीं है। वो इसलिए क्योंकि तुम जब अंदर होगे तो तुम्हें बाहर का सब कुछ दिखेगा, लेकिन जो बाहर है ना वो अंदर नहीं देख सकता, अंदर क्या चल रहा है उसको कुछ भी नज़र नहीं आएगा। वैसे हमें नज़र आ रहा है लेकिन बाकियों को नज़र नहीं आएगा। इसको बनाने के लिए हमें एक नॉर्मल ग्लास चाहिए और एमेथिस्ट शार्ड चाहिए, वो कुछ इस तरह से बनेगा।
तो मैंने कहा था ना एमेथिस्ट बहुत काम की चीज़ है, मुझे बोलना भी नहीं आ रहा <laughs> लेकिन काम की चीज़ है। तो मुझे टेंटेड ग्लास मिल गया है। अब मैं तुम्हें डेमो दिखाता हूँ कि ये यूज़ कैसे कर सकते हैं। मैंने एक काम किया वो ये है कि मैंने एक रूम बनाया जिसके बाहर मैंने ज़ॉम्बीज़ को रख दिया है और बीच में मैंने टेंटेड गिलास रख दिए हैं। तो तुम देख सकते हो कि बाहर जो ज़ॉम्बीज़ हैं ना वो हमें देख नहीं सकते, लेकिन यहाँ से ज़ॉम्बीज़ नज़र आ रही हैं। तो इसी तरह तुम अपने घर में ये टेंटेड गिलास लगा सकते हो और मॉब से ना बच सकते हो और तुम्हें पता चल जाएगा कि बाहर क्या चल रहा है। तो भाइयों फाइनली यार Minecraft में मोमबत्ती आ गया, कैंडल आ गया है। ये है ना मज़े का फीचर, ये भी मुझे बहुत ज़्यादा कूल लगा, वो इसलिए क्योंकि इसका मैं बहुत ज़्यादा यूज़ कर सकता हूँ। इसको बनाने के लिए ना हमें क्या चाहिए, हमें दो चीज़ें चाहिए, एक चाहिए हनी कॉम्ब और दूसरा चाहिए स्ट्रिंग। तो स्ट्रिंग को रखो ऊपर और नीचे रखो हनी कॉम्ब को, तो ये मिल जाएगा हमें मोमबत्ती कैंडल। तो इसका मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करने वाला हूँ यार, सोचो क्या कुछ कर सकता हूँ इसके साथ मैं। तो अब रात हो गई है, मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि इसका हम यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो इसको जलाने के लिए ना हमें फ्लिंट एंड स्टील चाहिए होता है। सिंपल इसको जलाओ, ये जल गया, लेकिन इसमें इतनी ज़्यादा लाइट या रोशनी नहीं होती। ये बुझ भी गया, <laughs> ये जल भी गया, बुझ गया, जल गया, क्या हो रहा है। तो इसमें इतनी लाइट नहीं होती, लेकिन अगर हम एक ब्लॉक में 4 मोमबत्तियाँ रख दें, 4 कैंडल रख दें, तो लाइट बहुत ज़्यादा होती है। तो दिखाता हूँ मैं तुम्हें, ये 4 मैंने रख दी है और ये देखो काफ़ी ज़्यादा लाइट हो गई है ना। इसी तरह एक ब्लॉक में हम 4 कैंडल रख सकते हैं और काफ़ी ज़्यादा लाइट हो सकती है, काफ़ी ज़्यादा लाइट हो सकती है। सोचो इससे हम क्या कुछ कर सकते हैं। हम किसी के कब्र में ना मोमबत्तियां जला सकते हैं, यानी अब अगर हमारा कोई पेट मर जाता है तो उसके कब्र में हम कैंडल जला सकते हैं। <laughs> वाओ। यही नहीं, हम कैंडल्स के ना कलर्स को भी चेंज कर सकते हैं। सिंपल हमें डाई चाहिए डिफरेंट कलर्स के, और सिंपल तुम्हें रखना पड़ेगा कैंडल को और जो भी तुम्हें कलर चाहिए उसका डाई के साथ लगा दो, तो सिंपल उस कलर का तुम्हें मोमबत्ती मिल जाएगा। इसी तरह तुम बर्थडे पार्टी के लिए डिफरेंट कलर्स के ना मोमबत्तियां बना सकते हो, या किसी के लिए जश्न मना सकते हो, या फिर किसी के लिए पार्टी कर सकते हो, या फिर बहुत कुछ कर सकते हो। अच्छा, मैं तुम्हें एक और चीज़ बताता हूँ, वो ये है कि हमने ना डिफरेंट कलर के मोमबत्ती यानी कि कैंडल बनाया है, लेकिन उनके जो लाइट है यानी कि रोशनी है ना वो सेम होता है, वो चेंज नहीं होता। सिर्फ कैंडल का कलर होता है ना वो चेंज होता है, बाकी टॉर्च या लाइट या रोशनी सब कुछ सेम ही है। एक चीज़ तो मैं बताना ही भूल गया, वो ये है कि हम किसी का भी बर्थडे मना सकते हैं यार, केक के ऊपर लगा सकते हैं हम कैंडल्स को और हैप्पी बर्थडे टू you कर सकते हैं। <laughs> तो यार सिंपल केक के ऊपर कैंडल लगाओ, इनको जलाओ, फिर किसी की भी बर्थडे सेलिब्रेट करो। यार मेरे पास एक अच्छा सा आइडिया है, जो जिन्होंने इस चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन किया हुआ है, मैं सोच रहा हूँ उनको शाउट आउट दूँ Minecraft के अंदर और उनकी बर्थडे सेलिब्रेट भी करूँ। तो देखते हैं अपने सीरीज़ में हम क्या कुछ कर सकेंगे।
यार तुम्हें याद होगा कि पिछले अपडेट में ना हम पानी के अंदर रेलगाड़ी नहीं चला सकते थे, माइन कार्ट नहीं चला सकते थे, उसका यूज़ भी नहीं कर सकते थे। लेकिन इस अपडेट में अब ये भी कर पाएंगे, है ना कूल फीचर। हम मतलब अब पानी के अंदर रेलगाड़ी चला पाएंगे। सिंपल यार तुम्हें क्या करना है, जिस तरह पिछले अपडेट में करते हैं उसी तरह तुम्हें ट्रैक बिछानी है यार। सिंपल नॉर्मल जो ट्रैक होता है उसी तरह बिछानी पड़ेगी। और आगे क्या करना है वो मैं तुम्हें बताता हूँ। पानी के ऊपर है ना सिंपल हम पावर रेल लगाते हैं, ठीक है, और उसके साथ रेड स्टोन टॉर्च लगाते हैं, जैसे हम पुराने अपडेट में करते थे वही सेम चीज़ करनी है। और बीच बीच में हमें पावर रेल लगानी पड़ेगी ताकि हमारी रेलगाड़ी ना चल पाए, भाग पाए, ठीक है। जैसे नॉर्मल करते हैं वैसे ही सब कुछ करना है, ठीक है। लेकिन पानी के अंदर ना ये चीज़ डिफरेंट हो जाती है। देखो यार पानी के अंदर ना हमारे रेड स्टोन टॉर्च ना वर्क नहीं करता, उसके लिए हमें रेड स्टोन ब्लॉक्स चाहिए होते हैं। तो मुझे सिंपल ब्लॉक्स यूज़ करना है, उसके ऊपर हमें पावर रेल लगानी होगी। तो मैं सारी चीज़ें लगाता हूँ, लेकिन इस यार ऑक्टोपस को क्या करूँ, ओए निकल जा, चल, अरे चला जा। तो यार सिंपल रेड स्टोन ब्लॉक्स के ऊपर तुम्हें पावर रेल लगानी है ताकि तुम्हारी रेलगाड़ी तेजी से भागे। और हाँ यार पानी के ऊपर रेलगाड़ी बहुत तेज चलता है, पानी के नीचे जो रेलगाड़ी है वो बहुत स्लो होता है, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा रेड स्टोन ब्लॉक्स का यूज़ कर रहा हूँ और पावर रेल का यूज़ कर रहा हूँ। तो हमारा सारा काम हो गया, अब हमें झूला लेना है बस। <laughs> पानी के अंदर देखना मैं कैसे भागता हूँ। तो चलो दोस्तों शुरू हो जाओ। <laughs> ये मैं गया और बहुत तेजी से गया, और देखो पानी के अंदर मैं घूम रहा हूँ, वाह। ये देखो, नहीं मैंने ब्रेक तो यूज ही नहीं किया, लेकिन इससे मुझे एक और ट्रिक याद आया यार, हम ब्रेक का यूज कर सकते हैं। नहीं यकीन आता तो मैं तुम्हें अगले फीचर में दिखाता हूँ कि हम ब्रेक का यूज करेंगे इस बार, जो कि रेलगाड़ी को रोक पाएगा। तो अब हम क्या कर सकते हैं कि रेलगाड़ी जितनी भी तेज़ हो ना, हम उसको ब्रेक मार सकते हैं। उसके लिए हमें सिंपल नॉर्मल ट्रैक बिछानी होगी, जैसे हमने पहले बिछाई थी वैसे ही बिछानी होगी, और बीच में हमें ब्रेक्स डालने होंगे, ब्रेक्स बनाने होंगे। वो इस तरह के मैं तुम्हें बताता हूँ। पहले तो हम इसमें पावर रेल लगाते हैं ताकि वो रेलगाड़ी को पुश कर पाए, उसको चला पाए। तो मैं काफ़ी ज़्यादा यूज़ करता हूँ ताकि बहुत ज़्यादा तेज़ हो, और मैं तुम्हें ब्रेक्स का भी यूज़ करके दिखाता हूँ। सिंपल इनको एक्टिव करो, रेड स्टोन टॉर्च से इनको एक्टिव कर दिया। अब हमें इनके लिए ब्रेक्स बनाने होंगे, तो उसके लिए मुझे 3 ब्लॉक्स के छोड़ना होगा और यहाँ पे कुछ इस तरह बनाना होगा, ठीक है। इसी तरह हमें दूसरा ब्रेक भी बनाना होगा और उसके बीच में ना पानी छोड़ना होगा। तो ये मैंने पानी इसमें छोड़ दिया है और ये पानी मैंने इसमें छोड़ दिया। अब क्या होगा कि पहला ब्रेक है ना वो रेलगाड़ी को थोड़ा स्लो करेगा और दूसरा ब्रेक है ना वो बिल्कुल ब्रेक ही मार देगा। मैं तुम्हें चला के दिखाता हूँ, जैसे कि ये हो गया, पहला ब्रेक ने इसको स्लो कर दिया, दूसरे ने बिल्कुल इसको रोक दिया है। एक और दफ़ा ट्राई करते हैं। तो चलो एक और दफ़ा माइन कार्ड को रखो और चलो फिर से ट्राई करते हैं। और ये देखो यार, ये ब्रेक लग रहा है ना, ये हुई ना बात। अब मैं तुम्हें एक और चीज़ दिखाता हूँ, जब हम इसमें बैठते हैं तो ये और भी ज़्यादा तेज़ हो जाता है। तो देखते हैं हमारे साथ ब्रेक इसको लगता है या नहीं। अब देखते हैं, ब्रेक लग जाना चाहिए प्लीज़, ब्रेक लग जाना चाहिए प्लीज़। लग गया फाइनली। देखा हम गिरे नहीं, वरना हमें बहुत ज़्यादा दूर जाना पड़ता था। लेकिन जैसे ट्रैक खत्म हुआ वहाँ पे ब्रेक लग गया। वाओ। तो एक और ट्राई करते हैं यार, मुझे मज़ा आ रहा है। तो अब देखते हैं वापस ब्रेक लगता है या नहीं। तो ट्रैक जहाँ ख़त्म होती है ना वहाँ पे ब्रेक लग रहा है, क्योंकि हम बैठे हुए तो और भी ज़्यादा ये तेज़ हो जाता है। तो वो लग गया। <laughs> ये हुई ना बात। तो ये ट्रिक कैसी लगी ये भी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताओ यार, मैं तब तक झूले लेता हूँ। सोचो यार, तुम ना जंगल में खो गए हो, चारों तरफ जंगल ही जंगल है और तुम्हारा घर भी करीब है, लेकिन तुम्हें पता नहीं चल रहा कि वो घर किस साइड है। तो तुम्हें क्या करना होगा कि सिंपल तुम्हें एक ऊंची वाली जगह पे जाना होगा, एक ट्री के ऊपर जाना होगा। एक काम करो, इस ट्री के ऊपर चलते हैं। इस ट्री के ऊपर जाते हैं तो पता चलता है कि हमारा घर किधर है। वहाँ पे देखो हमें स्मोक नज़र आ रहा है, स्मोक नज़र आ रहा है। तो यार ये तो मुझे पता चल गया है कि मेरा घर किधर है। तो ये फीचर है ना, ये मैं तुम्हें यूज़ करने का तरीका बताता हूँ ये किस तरह काम करता है। यानी कि अगर तुम जंगल में खो गए हो, तुम्हारा घर करीब है ना, तो ये स्मोक के थ्रू ना तुम अपने घर पहुंच सकते हो। सिंपल यार। अभी तो चलते हैं अपने घर, इस स्मोक का पीछा करते हैं। अब देखो ये हमें क्लियर नज़र आ रहा है, यानी कि अगर हम जंगल में खो गए तो ये स्मोक की मदद से अपने घर में पहुंच सकते हैं। तो ये किस तरह बनाता है ये भी मैं तुम्हें दिखाता हूँ। लेकिन ये देखो करीब से इसको यार, है ना फन की चीज़, यानी कि इसको हम अगर घर में बनाए ना तो हम अपने घर को आराम से ढूंढ पाएंगे करीब से। यानी कि करीब के जंगलों में अगर हम खो जाएंगे तो हम अपने घर पहुंच ही जाएंगे। अब देखो यार, इसको अगर हमें बनाना है तो उसके लिए हमें तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। वो तीन चीज़ें ये हैं, है बेली और ट्रैप डोर और चाहिए हमें कैंप फायर। तो इसको बनाने का तरीका कुछ इस तरह है कि कुछ इस तरह करो, वैसे भी ये बन जाता है, लेकिन फिर भी अगर डिज़ाइन बनाना है तो ये डिज़ाइन बनाओ। तो ये डिज़ाइन मैंने बना दिया, इसके ऊपर रख देना है हमें कैंप फायर को। तो ये लग गया ना दूसरा। जितने भी ज़्यादा ये बनाओगे उतना ही तुम्हारा घर सिक्योर रहेगा, तुम्हें घर का पता चल जाएगा। तो मैं एक काम करता हूँ, काफ़ी ज़्यादा बनाता हूँ और देखते हैं इससे क्या फ़र्क पड़ता है। तो ये हो गया हमारा आखिरी, और हमारे पास चार लग गई हैं और चारों में स्मोक आ रहा है। तो यार अब देखो यार, अगर हम दूर कहीं हैं तो हमें आराम से घर नज़र आ जाएगा।
ये मुझे फीचर बहुत कूल लग रहा है और बहुत मज़े का लग रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे मैं रियल लाइफ में हूँ और सच में धुआं निकल रहा है। तो दोस्तों आज के लिए इतने ही फीचर्स हैं, मुझे और भी बहुत सारे पता हैं लेकिन वो मैं तुम्हें नेक्स्ट पार्ट में बताने वाला हूं। अगर तुम चाहते हो मैं नेक्स्ट पार्ट बनाऊं तो जल्दी से वीडियो को लाइक करो। और यार आज एम रखते हैं, मुझे इस वीडियो में 10,000 लाइक्स चाहिए। जैसे ही इस वीडियो में 10,000 लाइक्स होंगे ना तो मैं इसका पार्ट 2 बनाऊंगा। तो चलो दोस्तों आज के लिए इतना ही, जल्दी से लाइक करो, कमेंट्स करो और सब्सक्राइब कर दो यार हमारे चैनल I am Khaleel को, और साथ में बेल आइकन भी दबा देना। तुमने कहा Minecraft बनाओ तो देखो मैं Minecraft बना रहा हूं, तो तुम सब्सक्राइब क्यों नहीं कर रहे? जल्दी से सब्सक्राइब करो और बेल आइकन दबा दो। तो चलो दोस्तों फिर से यार आज के लिए इतना ही, बाय।